बेलकम डिया च्टुएंट्स फ्री जॉबलेट एंड एड्यूकिशन चैनल तो इस्टुएंट्स आज की वीडियो में हम डिस्कस करते हैं कि आप लोग अपना डियाचे अपना जो आपका हॉमबर्क होता है आपके सीए होते हैं आपके एडिशनल आसाइमेंट और आपके सी एडिशन हो चुके हैं जिने स्टुएंट के जो अपनी पढ़ाई कर रहे हैं ऑनलाइन तो काफी स्टुएंट्स को जो है प्रॉब्लम हो रही है उनको समझ नहीं आ रहा है समिट कैसे करना है अपना वर्क चोन डियाचे दिये जा रहे हैं ऑनलाइन क्लास में और काफी क्लास रूम गूगल प्लेश्टोर पर जाके डाउनलोड कर लेना एज़ी और यहां पे आपको देख रहा होगा इसको मैं ओपन कर लेता हूं तो इस्ट्वेंट यह ओल लेड़ी इसमें Google Classroom की जो Classes होती है रेलबा की वह पहले से इसमें हैड हैं ऐसा आपके Google Classroom पर आपको लिंक मिला होगा आपके कोर्स की आपकी फैकल्टी की तरफ से उसमें आपका कोड दिया होगा होगा कोड आपने जोइन कर लिया होगा तो आप सट्याप का एक बॉक्स यहां पर डिए होगा जैसे वक्स आपको यां पर दिख रहे हैं तो श्ट्वेंट ऐसा बॉक्स आपके इसकी आपकी जो गूंग पर आ रहे हो तो यहां पर सबसे पहले आपको करना क्या मैं आपको बता देता हूँ तो इजी लिए आपको Google Classroom जो join करना होता है वो आपको code दिया होता है link पे click करेंगे आप उस पे आपको code होगा code आपको type करना होगा और आप जो अपनी class को join कर सकते हो ऐसा box बन जाएगा जब आपकी class join हो जाएगी यहाँ पे जैसे PG Diploma H यानि की PGDHR SW यहाँ पे लिखा है यहाँ पे course का नाम लिखा होता है जैसे आपने अगर BSC में BA में DLA में admission लिया है तो आप लोगों का यहाँ पे course का नाम लिखा होगा उसी के नीचे आपकी faculty teacher का नाम लिखा होगा और अब यहाँ पे हम बात करते हैं ऐसे किसी को DHA मिला है तो DHA आपको submit कैसे करना है तो यहाँ पे सबसे पहले आपको click करना होगा अपनी classroom पे classroom पे ,click करने के ब57 आपको classwork पे क्लिक करना होगा classwork पे लिख करने के बाद आपको आपके पास students तीण option आ रहे होगे जैसे कि यहाँ पर option आ रहा है एक percent पे लिख देख सकराल चाहरा है एक classwork का तो आपके टीचर ने यहां पर assignment जो वो आपका यहां पर upload कर दिया होगा तो आप जैसे उस पर click करेंगे अपने DHA पर या assignment पर आपकी CT का जो paper होता है उसके लिए तो आपको आपको मिल जाएगा तो आप जैसे किसी को DHA summit करना है तो यहां पर आ रहा है DHA objective और DHA दो type की होते है objective होता है CA जो होता है वो आपका 4-5 दिन बाद या जब आपकी faculty जो teacher होगी वो चाहेंगी वो एक महीने में 4 CA या फिर 2 महीने में 4 CA वो ले सकती है अपनी इच्छा से जो CA लेंगी तो आपको बता देंगा अब assurance कुछ नियम है जो आपको follow करना है आपको इस बार कोई भी cheating नहीं करन आपको पढ़ाया है जो notes दिये हैं आपको हूब हूब उसकी copy नहीं करना है आपको समझदारी के साथ अपने दिमाग से जो clue आपको मिल रहा है जो आप समझ रहे हो उस question के बारे में वो आप लिखें तरीका teacher जो आपको समझाया है उसको follow करें लेकि हूब हूब टीचर की नकल ना करें जो notes आपको मिलें आप उस message आपने की कोशिच ना करें क्योंकि 12 के बाद जो students graduation, post graduation पढ़ता है वो sincere इतना हो जाता है कि वो अपनी मतलब समझ के अनसार अपने question को develop कर सकता है लिख सकता है यहाँ पे खास करके B.Ed और D.L.Ed के student को यह ध्यान देने की जरूरत ह है कि वो लोग किसी भी तरह की cheating ना करें क्योंकि उन्हें student को पढ़ाना है वो एक teacher बनेंगे और teacher कभी cheating नहीं कर सकता है तो student आपको cheating नहीं करने है आपको जो समझ आ रहा है वो आपको यहाँ पर लिखना है Google Classroom पर जाने के बाद आपको DHA Summit करने के लिए ऐसा आपका box आ जाएगा DHA का DHA पर आप click करेंगे click करने के बाद देखो यहाँ पर already submit किया हुआ है तो आपको करना कुछ नहीं है अगर आपको कोई DHA Summit नहीं है यहाँ पर submit था मैं यहाँ सी इसको अं-summit भी कर सकता हूँ करें आप अब इस्वेंट आपका जो क्लास गूगल क्लासरूम पर इस तरह से आ गया होगा आपको सिर्फ DHA पर आपके क्लिक करना है objective यहाँ पर देखो यहाँ पर आपको ब्लैक लाइन में देख रहा होगा एड़ वर्क इस एड़ वर्क पर आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपको ने जो DHA बनाया है किसी भी कॉपी पर बनाया है तो आप उसकी पीडियाप बना नहीं easily या फिर आप इसकी फोटो ले लें फोटो लेंगे तो आप डारेक्टी कैमरे पर क्लिक करके उसकी फोटो ल तो मैं मैं या पर आपको दिखा ज़़रा हूँ जासे के मैं अभी डारेक्ट कैमरे से यहां पर अप्लोड करना चाहँता हूँ मैं तो मैं यह पर टेक यॉप फोटो इस पर क्लिक करूँगा तो यह उपन हो गया उसके बाद यह एक फोटो मैंने लिया ओके किया यहां पे ओके करने को आद यह अप्लोड हो रहा है देखो तो प्लीज इस्टोएंट्स आप लोग वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको कोई भी प्रॉब्लम नहों अब इस्टोएंट से अप्लोड हो चुका है यहां पर आपको देख रहा होगा मैं इसको हैंटिन कर देता हूँ तो यह हेड हो गया क्योंकि अब यह छिप चुका है अब इस तरह से आपको सब्कारना अपना बर्क अब इस ट्रहेंट्स जो आपका सी ए होता है वो CA मैं आपको बता दूँ आपका CA जो होता है उसकी आपको link मिलेगी यहीं पे और CA जो होता है उसका time होता है आपको एक गंडे के अंदर या 30 मिनट के अंदर 20 मिनट के अंदर CA submit करना ही करना होता है आप directly click करेंगे क्लिक करने के बाद आपको link मिलेगा उस link पर आप क्लिक करेंगे और link पर क्लिक करने के बाद आपका जो see होगा वो directly Google पर जाके खुलेगा और उस पर आपको object type की question दिये होंगे उस question को आपको attempt करना है यह मैं objective सीए का बदा रहा हूं तो objective सीए आपका Google पर जाके open होता है उसके बाद इस्ट्राइट्स आपका जो subjective जीए होता है उसके लिए time मिलता है और सब्जेक्टिव सीए का यहां पर एक column आ जाता है उसमें आपका सीए होता है सीए का topic आपको नोट्स करना होगा नोट्स करने के बाद इस्ट्राइट्स आपको हल करना होगा हल करने के बाद आपको पीडियाप बनानी होगी या फिर डारेक्ट मोबाइल से फोटो लेना उसका और डारेक्ली जैसे डीएचे समिट किया था वैसे आपको सीए डारेक्ट यहां पर हो जाएगा अगर time से पहले सम्मेट होता है तो missing नहीं आएगा वहाँ पर time के बाद होता है तो missing आएगा okay points missing आता है तो आपका check नहीं कह जाएगा आपको नम्मन नहीं मिलेंगे उसके final जो आपके marks मिलते हैं तो यह आपकी basic information थी अब points आपको मैंने पहले बता रखा है कोई भी किसी भी तरह की cheating नहीं करनी है और जो दयालबा के teacher आपको पढ़ा रहे हैं notes दे रहे हैं आपको उसकी copy नहीं करनी है अपनी समझदारी से और उस notes को follow करते हुए लिखना है who copy नहीं कुटानी है जैसे वहाँ पर यह लिखा है तो आपको मतलब उस तरह किसी नहीं लिखना है जैसे वहाँ पर आपको दे रखा है कुछ अपनी तरफ से एड़ गनना है ओके श्वेंट्स तो बेसिक आपके लिए इंफॉर्मेशन दी तो प्लीस इस्ट्वेंट्स वीडियो को शेयर करें जितने भी श्वेंट्स है नियू तो आपने अब सीख लिए होगा यहाँ पर क का जो नोट्स बगरा होते हैं वो आपके मिलते हैं यहां पर तो आप अपने नोट्स को यहां पर चेक कर सकते हो जो आपकी मैम आपकी फैकल्टी आपको नोट्स यहां पर प्रोवाइड कराते हैं तो वो नोट्स आपको यहां पर मिल सकते हैं आप अपनी कमेंट बगरा भ okay students